मुश्किलों से भाग जाना आसान होता है, मुश्किलों से भाग जाना आसान होता है, हर पहलू जिंदगी का इम्तिहान होता है। डरने वालों को मिलता नहीं कुछ जिंदगी में, डरने वालों को मिलता नहीं कुछ जिंदगी में, लड़ने वाले के कदमों में जहान होता है, हर लड़ने वाले के कदमों में जहान होता है। हाय दोस्तों, मैं rs sir आपका अपने YouTube class RS Gyan 1 पर स्वागत करते हैं। आशा करते हैं जहां भी होंगे स्वस्थ होंगे आप। हम बात करने वाले हैं महत्वपूर्ण बिंदु की। महत्वपूर्ण बिंदु में भी हमने इसके पहले जो वीडियो आपको प्रोवाइड किया था उसमें जो है जीव विज्ञान के ही भाग थे, या जब जीव विज्ञान के महत्वपूर्ण बिंदु थे, आज भी वही है। ठीक, तो जो जीव विज्ञान के महत्वपूर्ण बिंदु थे उनमें भी आज की डेट में उनमें भी बिंदु जो है वो जीव विज्ञान से संबंध रख रहे हैं, जिनमें हम जानकारी प्राप्त करेंगे ट्रिक के माध्यम से, जो आप आसानी से उसको समझ सकते हैं। ठीक, आशा करते हैं जो आप इसके पहले वीडियो देखे होंगे आपको समझ में आया होगा। तो आइए आज भी हम आपको समझाने का प्रयत्न करते हैं आसान शब्दों में। ठीक, चलिए हम देखते हैं यहाँ पर जो पहला बिंदु है, ऐसे हम यहाँ पर 5 पॉइंट लिए हैं। पॉइंट क्या है हमारे? थायरोक्सिन की कमी से होने वाले रोग, vitamin B के सभी रासायनिक नाम क्या होते हैं, कैंसर रोग के प्रकार क्या होते हैं, ठीक, प्रोटीन के प्रकार क्या होते हैं, और जो हमारे पौधे हैं जिनका तना हम लोग खाते हैं वो कौन से पौधे हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हम ध्यान देते हैं। ठीक, तो यहाँ पर पहला बिंदु पर हम चर्चा करने वाले हैं। देखिए आप, थायरोक्सिन की कमी से होने वाले रोग, क्या पॉइंट है? थायरोक्सिन की कमी से होने वाले रोग कौन से हैं, उनका नाम क्या है, उनको हम कैसे याद रख सकते हैं। तो आइए हम देखते हैं, यहाँ पर ट्रिक के माध्यम से हम आपको याद करा रहे हैं। ठीक है, ट्रिक के माध्यम से आपको याद हम करा रहे हैं। लिखा है कि जहां में घेंघा, जहां में घेंघा, ठीक है, जहां में घेंघा, वो कौन सा रोग है? थायरोक्सिन की कमी से होने वाला रोग है, उत्पन्न होने वाला रोग। किसकी कमी से? थायरोक्सिन की कमी अगर हो गई है तो जहां में घेंघा रोग हो जाएगा, जहां में घेंघा रोग हो जाएगा थायरोक्सिन की कमी से। ठीक, तो जा से क्या हो जाएगा? जहां में घेंघा रोग, ठीक है, सॉरी, जहां में घेंघा, ये हमारी ट्रिक है। तो जहां से ध्यान दीजिए, जा से जड़ मानवता, क्या होगा? जा से जड़ मानवता, जड़ मानवता, ठीक है, जा से जड़ मानवता, हा से हाइपोथायरायडिज्म, हाइपोथायरायडिज्म, ठीक है, राडिज्म, हाइपोथायरायडिज्म क्या होता है? हा से हाइपोथायरायडिज्म, ठीक है। तो जो हमारा जहां है तो ज से जड़ मानवता, हा से हाइपोथायरायडिज्म, ठीक है। नेक्स्ट है मे, तो मे से क्या हो जाएगा? मिक्सडिमा हो जाएगा। क्या हो जाएगा? मिक्सडिमा। मे से क्या हो जाएगा? मिक्सडिमा, ठीक है, मिक्सडिमा, मिक्सडमा, ठीक है। तो मे से मिक्सडमा, ठीक। उसके बाद है घेंघा, तो घेंघा से घेंघा ही होगा, ठीक है। आप देख रहे हैं कि थायरॉक्सिन की कमी से जो होने वाला रोग है वो हमारा है जहां में घेंघा। तो जहां में घेंघा, तो ज से हमारा जड़ मानवता, ठीक है, हा से हमारा हाइपोथायरायडिज्म, ठीक, में से हमारा मिक्सडमा, ठीक, और घेंघा से घेंघा, ठीक। तो ये हमारा थायरॉक्सिन की कमी से होने वाले रोग थे जहां में घेंघा, ज से जड़ मानवता, ठीक है, हा से हाइपोथायरायडिज्म, ठीक, में से मिक्सडमा और घेंघा से घेंघा, ठीक। दूसरा बिंदु है हमारा vitamin B के सभी रासायनिक नाम क्या हैं। अब मान लीजिए हमसे क्वेश्चन पूछ लिया कि vitamin B3, vitamin B2, vitamin B6, vitamin B7, B11, B12, ठीक है, इन सब का रासायनिक नाम क्या है, तुम कैसे बता सकते हैं? तो आइए हम बता रहे हैं आपको, ठीक है। तो यहाँ पर vitamin B के सभी रासायनिक नाम कौन कौन से हैं वो हम आसान शब्दों में समझते हैं। तो यहाँ पर आपको ट्रिक याद करनी पड़ेगी, ठीक है। आप ट्रिक यहाँ पर याद कर सकते हैं, आप 2-4 बार पढ़ेंगे तो आपको याद हो जाएगा आसानी से, कोई समस्या नहीं होगी। तो आइए हम देखते हैं क्या है। एक था दोहराइब, ठीक है, एक था दोहराइब 3 पॉइंट छपाई, ठीक है, एक था दोहराइब जो 3 पॉइंट छपाई, 7 बार 12 से 11 फेंकी, 7 बार 12 से 11 फेंकी, ठीक है। एक था दोहराइब 3 पॉइंट छपाई, 7 बार 12 बार से, सॉरी, ठीक है, एक था दोहराइब 3 पॉइंट छपाई, 7 बार 12 से 11 फेंकी, 7 बार 12 से 11 फेंकी, 7 बार 12 से 11 फेंकी। ट्रिक क्या है सुनिए। एक था दोहराइब 3 पॉइंट छपाई, 7 बार 12 से 11 फेंकी, एक था दोहराई, 3 पॉइंट छपाई, 7 बार 12 से 11 फेंकी, याद हो गया ना। एक था दोहराई, 3 पॉइंट छपाई, 7 बार 12 से 11 फेंकी, हो गया। ये हमारी vitamin B12 as a B के सभी रासायनिक नाम थे, कौन से जो हमने पढ़ा, ठीक है। देखिए यहाँ पर हम देखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो था एक था, तो एक था से क्या हो जाएगा, विटामिन ए, यानी विटामिन B1 एक ही होगा ना, विटामिन B1 एक, ठीक है। था से थायमीन, क्या होगा, थायमीन। तो विटामिन एक जो विटामिन B1 है, ठीक है, उसका जो रासायनिक नाम होता है वो थायमीन होता है। अब देखिए दोहराइब, तो विटामिन 2 का एज विटामिन 2 का नाम क्या होगा, B2 का, ठीक है। विटामिन बी का B2 जो है उसका रासायनिक क्या नाम है, दोहराइब। तो दो से दो हो गया, राइब से, ठीक है, राइब से राइबोफ्लेविन, क्या होगा, राइबोफ्लेविन, राइबोफ्लेविन, ठीक है। तो आप देख रहे हैं एक था, तो एक था से क्या हुआ, विटामिन B1 यानी थायमीन, दोहराइब से विटामिन 2 यानी राइबोफ्लेविन, ठीक है। 3 से, ठीक है, यानी B3, vitamin B3, जो विटामिन B3 है उसका है Nicotine, क्या है, Nicotine, Nicotine, ठीक है, Nicotine किसका, विटामिन B3 का। उसके बाद है पैंट, तो जो पैंट है वो एज अ पैंट 5 से 5 यानी विटामिन B5, ठीक है, विटामिन B5, B5 तो पैंट, टा से क्या हो जाएगा हमारा, पेंटोथेनिक अम्ल, क्या हो जाएगा, पेंटोथेनिक अम्ल, पेंटोथेनिक अम्ल किसका, पेंट यानी विटामिन B5 का पेंटोथेनिक अम्ल होता है। नेक्स्ट है छपाई, तो 6 से 6 होता है यानी विटामिन B6, B6 क्या हो जाएगा, पाई, तो पाई से क्या हो जाएगा, पायरिडॉक्सिन, क्या हो जाएगा, पायरिडॉक्सिन।
पायरिडॉक्सिन, पायरिडॉक्सिन, ठीक है। तो छपाई से पायरिडॉक्सिन, पायरिडॉक्सिन छपाई से यानी विटामिन B6, जिसका ऐसा रासायनिक नाम क्या होगा? पायरिडॉक्सिन, ठीक है। नेक्स्ट है 7 बार, तो 7 बार से क्या हो जाएगा? विटामिन B7 ना, तो B7 का रासायनिक नाम क्या होता है? ठीक है, biotin. क्या होता है? biotin. नेक्स्ट है हमारा 12 से, तो 12 से क्या हो जाएगा? विटामिन B12, ठीक है, विटामिन B12, vitamin B12 का एज रासायनिक नाम क्या होता है? तो श से एज साइनोकोबाल्मिन, क्या हो जाएगा? साइनोकोबाल्मिन, साइनोकोबाल्मिन, ठीक है। 11 फेंकी, तो 11 से एज विटामिन B11, vitamin B11 का क्या हो जाएगा? फॉलिक अम्ल। क्या हो जाएगा? फॉलिक अम्ल, फॉलिक अम्ल, ठीक है। आप देख रहे हैं यहां पर कि विटामिन बी के सभी रासायनिक नाम क्या हैं, ठीक है। एक था दोहराई, 3 बार छपाई, 7 बार 12 से 11 फेंकी। ये हमारी थी ट्रिक विटामिन बी के रासायनिक नाम। तो हमारा जो था, एक था से विटामिन B1 thiamine, दोहराइब से विटामिन 2, ठीक है, राइबोफ्लेविन, ठीक, 3 से विटामिन B3, ठीक, जिसका रासायनिक नाम Nicotine, ठीक, छपाई सॉरी पेंट से 5 एज विटामिन 5 जिसका रासायनिक नाम पैंटोथेनिक अम्ल, ठीक, छपाई से विटामिन B6 जिसका रासायनिक नाम पायरिडॉक्सिन, ठीक है, 7 बार तो यानी विटामिन B7 जिसका रासायनिक नाम biotin, ठीक है, और हमारा है 12 से, तो 12 से विटामिन B12 जिसका रासायनिक नाम साइनोकोबाल्मिन, ठीक है, 11 फेंकी तो यानी विटामिन B11 जो है फॉलिक अम्ल, ठीक है। तो ये हमारे विटामिन बी के सभी रासायनिक नाम थे जो आप आसानी से समझ सकते हैं, ठीक है। तो आइए हम बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट क्या है, कैंसर रोग के प्रकार।
यानी जो कैंसर होता है वो कितने प्रकार का होता है, तो आप देख सकते हैं 1 2 3 4, यानी जो कैंसर होता है उसके 4 प्रकार होते हैं। तो जो हमारे 4 प्रकार होते हैं उनका नाम क्या होता है? अरे होता है नाम काली साली। जो कैंसर होते हैं उनके 4 प्रकार होते हैं, उनका नाम क्या है? काली साली। ये क्या है? काली साली। हम देखते हैं काली साली क्या है, तो काली साली, तो इन सबको अलग हम करते हैं तो का से आप देखिए कार्सिनोमास क्या होता है? कार्सिनोमास, कार्सिनोमास, ठीक है। तो हम पढ़ सकते हैं कार्सिनोमास। तो काली साली, का से कार्सिनोमास, ली से लिम्फोमास, ली से लिम्फोमास, ठीक। उसके बाद सा से सार्कोमास, ठीक। उसके बाद ली से ल्यूकोमास, ठीक है, ल्यूकीमियास, ल्यूकीमियास। तो आप देख रहे हैं यहां पर जो कैंसर रोग के प्रकार थे वो 4 प्रकार थे। कौन से? काली साली, तो का से कार्सिनोमास, ठीक है, ली से लिम्फोमास, ठीक है, सा से सार्कोमास, ली से ल्यूकीमियास, ठीक है, ल्यूकीमियास, ठीक। तो यहाँ पर जो हमारा कैंसर था उनके 4 प्रकार थे, जिनको हम ट्रिक के माध्यम से क्या याद किए? काली साली, तो का से कार्सिनोमास, ली से, ठीक है, लिम्फोमास, सा से सार्कोमास, ली से ल्यूकीमियास, ठीक है। ये हमारे कैंसर के प्रकार थे। आइए आगे देखते हैं चौथा पॉइंट से प्रोटीन के प्रकार। तो जो प्रोटीन होता है वो कितने प्रकार का होता है? 3 प्रकार का होता है। कितने प्रकार का होता है? 3 प्रकार का होता है। वो कौन से प्रकार होते हैं? साबस, ठीक है, शाबाश कहते हैं ना, शाबाश बेटा, ठीक। तो यहां पर ध्यान दीजिए कि जो प्रोटीन के प्रकार हैं उनमें एज अ ट्रिक क्या है? साबस, ठीक है। तो साबस से क्या अर्थ आएगा, आइए हम देखते हैं। तो साबस से हमारा जो अर्थ आएगा वो आएगा संयुग्मी प्रोटीन, संयुग्मी प्रोटीन, ठीक है। उसके बाद व्युत्पन्न प्रोटीन, उसके बाद सरल प्रोटीन। कौन सा प्रोटीन? सरल प्रोटीन। ठीक है, तो आप देख रहे हैं कि जो हमारी प्रोटीन है उनके प्रकार क्या हैं? तीन हैं। कौन से हैं? साबज, तो सा से संयुग्मी प्रोटीन, बा से व्युत्पन्न प्रोटीन और सा से आपकी सरल प्रोटीन होती है। ठीक, लास्ट पॉइंट है हमारा, पांचवा पॉइंट क्या है? पौधे जिनका तना खाया जाता है। पौधे जिनका तना खाया जाता है वो कौन से पौधे होते हैं? आइए हम देखते हैं ट्रिक के माध्यम से। तो क्या लिखा है यहाँ पर? अजी आप सुनते हो, आपने सुना होगा, ठीक है। अजी आप हल करो, ठीक है। अजी आप इधर आओ। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, तो पौधे जिनका हम तना खाते हैं, अजी आप, ट्रिक क्या है? अजी आप, तो आ से, ठीक है, अजी आप, तो आ से हमारा हो जाएगा अरबी, अरबी और अदरक, ठीक है। आ से अरबी और अदरक हो गया, ठीक है। उसके बाद जी से जिमीकंद, आ से आलू हो गया और आपका पा से प्याज हो गया, ठीक है। तो जो पौधे जिनका हम तना खाते हैं, अजियाब, आ से अरबी और अदरक, ठीक है, जी से जिमीकंद, आ से आलू और पा से प्याज, ठीक है। तो यहाँ पर हमने 5 बिंदु आपको बताएं, जो बताएं हमने आपको थायरॉक्सिन की कमी से होने वाले रोग की ट्रिक क्या है, जहां में घेंघा, तो जा से जड़ मानवता, हा से हाइपोथायरायडिज्म, ठीक है, में से मिक्सडमा, ठीक है, घेंघा से घेंघा। उसके बाद दूसरा हमारा पॉइंट था कि vitamin B के सभी रासायनिक नाम क्या होते हैं। तो हमारी ट्रिक थी, एक था दोहराइब, 3 बार छपाई, 7 बार 11 12 से 11 फेंकी। एक था दोहराइब, 3 बार छपाई, 7 बार 12 से 11 फेंकी, ठीक है। तो विटामिन B1 यानी एक था यानी थायमीन, दोहराइब से विटामिन B2 riboflavin, ठीक है, 3 से विटामिन B3 nicotine, ठीक है, पैंट से विटामिन B5 pantothenic अम्ल, छपाई से विटामिन B6 पायरिडॉक्सिन, ठीक है। 7 बार से विटामिन B7 biotin, 12 से यानी विटामिन B12 cyanocobalamin, ठीक है। 11 फेंकी यानी विटामिन B11, ठीक है, फॉलिक अम्ल। ये हमारी ट्रिक थी विटामिन बी के रासायनिक नाम सभी। उसके बाद है कैंसर रोग के प्रकार। तो कैंसर रोग के प्रकार में हमारी ट्रिक क्या थी? काली साली। तो जो साली है वो काली है, ठीक है। तो काली साली, तो यहाँ पर का से कार्सिनोमास, ठीक है, ली से लिम्फोमास, सा से सार्कोमास, ठीक है, और ली से ल्यूकेमियास, ठीक। उसके बाद चौथा पॉइंट था प्रोटीन के प्रकार। तो जो प्रोटीन के प्रकार थे वो 3 थे, साबस, तो सा से जो है संयुग्मी प्रोटीन, बा से व्युत्पन्न प्रोटीन और जो है सा से सरल प्रोटीन। उसके बाद है जिन ऐसे पौधे जिनका हम तना खाते हैं, तो उनकी ट्रिक क्या है? अजियाब। अजियाब से आ से अरबी और अदरक, ठीक है, अजी, जी से जिमीकंद, आ से आलू और पा से प्याज, ठीक है। तो यहाँ पर जो हमने आपको बताया महत्वपूर्ण बिंदु के अंतर्गत, वो भी जीव विज्ञान का एक महत्वपूर्ण बिंदु है जो सभी तैयारी लेवल की क्लासों में, ठीक है, जो gs जिसमें आता है, ठीक है, या किसी बोर्ड की परीक्षा हो, ठीक, उनमें आपको ये सब मिलेगा ही जीव विज्ञान के अंतर्गत, जिसको आप आसानी से याद कर सकते हैं। मैंने आपको यहाँ पर समझाने का प्रयत्न किया, वो भी सरल शब्दों में, ठीक। तो आशा करते हैं आपको ये समझ में भी आया होगा, ठीक है, आपको पसंद भी आया होगा। तो अगर आपको मेरा वीडियो ये अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा, उसके बाद तो शेयर करना भूलिएगा ही मत, ठीक है। आप अपने दोस्तों के साथ, रिश्तेदारों के साथ शेयर ज़रूर करिएगा, जिनसे वो मेरा ये वीडियो आसानी से देख सकें और समझ सकें और सीख सकें, ठीक है। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।